डॉक्टर मनमोन सिंग जी विल्चेयर में आये, बोट किया, एक सांसद अपने दाईत्व के लिए केतना सजग है, उसका वो पुदार है। सवाल यह नहीं है कि वो किसको ताकत देने के लिए आये थे। मैं मानता हूँ वो लोकतंत्र को ताकत देने आये थे। जब भी हमारे लोकतंत्र की चर्चा होगी, तो कुछ मानिय सदस्यों की जो चर्चा होगी, उसमें मानिय डॉक्टर मनमोन सिंग की योगदान की चर्चा जुरूर। मैं विशेश रूप से मानिय डॉक्टर मनमौन सिंग जी का स्मरण करना चाहूँगा छे एक बार इस सदन में वो अपने मुल्यवान विचारों से और नेता के रुप में भी और प्रतिपक्ष में भी नेता के रुप में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा रहा है वैचारिक बध्वेद कभी बहस में छिटा कसी वो तो बहुत अलपकालिन होता है लेकिन इतने लंबे अर्षे तक जिस प्रकार से उन्होंने इस सदन का मारदर्शन किया है देश का मारदर्शन किया है वो हमेशा हमेशा जब भी हमारे लोग कंत्र की चर्चा होगी तो कुछ मानिय सदस्यों की जो चर्चा होगी उसमें मानिय डॉक्टर मनमोन सिंग की योगदान की चर्चा जुरूर और मैं सभी सांसदों से चाहिए सदन में हो या उस सदन में हो जो आज है वो चाहिद भविश में आने वाले हैं वह उन से जरूर कहूंगा कि ये जो मानिय सांसद होते हैं किसी भी दल के क्यों नहीं हो लेकिन जिस प्रकार चे उन्होंने अपने जीवन को कंड़क किया होता है जिस प्रकार की प्रतिभा के दर्शन उन्होंने अपने कारकाल में कराए होते हैं उसका हमने एक गाइडिंग लाइट के रूप में सीखने के लिए प्रयास करना चाहिए मुझाद है उस सदन के अंदर लास्ट कुछ दिनों में एक वोटिंग का आउसर था विशय तो मैं छूट गया है मेरा लेकिन पता था कि विजय ट्रेजरी मैंड की होने वाली अंतर भी बहुत था लेकिन डॉक्टर मनमोन सिंग जी वीलचेयर में आए वोट किया एक सांसद अपने दाईत्व के लिए केतना सजग है उसका वो पुदा वो पेरक उदार था इतना ही ने मैं देख रहाँ का कभी कमिटी के चुना हुए कमिटी मेंबर्स के वो विलचेयर में भोड देने आए सवाल ये नहीं है कि वो किसको ताकत देने के लिए आए थे मैं मानता हूँ वो लोकतंत्रों को ताकत देने आये थे और इसलिए आज विशेश रुप से मैं उनके दिरगायू के लिए हम सब की तर्व से प्रांथना करता हूँ वे निरंतन हमारा मारदर्शन करते रहें हमें प्रेणा देते रहें प्रेणा देते रहें प्रेणा देते रहें